हेलो फ्रेंज आज़े होता मारी साथे सूर्ती ग्रीन बाजी के विरीटे बनाववी एनी रेसेपी सेयर करीज ग्रीन बाजी बनावा माटे गणाखरा लिला रंगना साग बाजी यूज करवामा आवे छे टे माच एमाँ पाउब बाजी मसाला नी साथे लिला मसाला आगड़ परता होई छे माटे एखावामा गणी टेस्ट फूल लागे आजे आ ग्रीन भाजी आपने प्रेसर कुकर मा बनावी सुन, माटे ओछा टाइम मा सरल टाठी बनावी सकाई, तो चालो आज नी आ खुबज मजे दा रेसिपी सरू करिये ग्रीन भाजी मा नाखवा माटे मी यहीं 50 ग्राम सुधा रेला पालक ना पान लिदा छे, सवटी पेला एने ब्लांच करी लई सुन, एना माटे एक नानी साइज नी कडाईमा एक ठी डोड कुप जितलू पानी लईने, स्टव उपर पहलेठीच गरम करवा माटे मुकी दिद कडाईमानू पानी खर्खर्टू गरम ठही गयुँछे, तो हवे पालक ना पानने पानी मा दुबाडीने राक्या छे, एमाठी निटारीने आ गरम पानी मा नाखी सुन, पानी खर्खर्टू गरम छे, माटे पालकने ब्लांच ठवामा वडारे वार नही लागे, एने चिम वड़े गरम पाणी माठी उठावी ने बरफ बाड़ा ठंडा पाणी मा मुखी सुं। बाजी मा नाक्वा माटे ब्लांच करेली पालक नी साथे बाकी नी सामगरी मा चार मिडियम साइज ना वजन मा आसरे 400 ग्राम जितला लिला टामेटा बे कोप जितला रफली कापेला लिला कांडा औने एक मिडियम साइज नू ग्रीन केपसिकम लिदू छे केपसिकम लिला कांडा औने टामेटाने हेंडी चोपर मा जीना चोप करी लई सुं। एक मुट्टी साइज नो वजन मा आसरे 150 ग्राम जितलो बटाको लईने एनी उपणनी छाल काडीने पाणी वडे वस करी लिदो छे एनने मुटा टुकडामा कापी सुं। एक मिडियम साइज नो रिंगन लिदू छे एनो डीच वारो भाग तेमाज उपणनी छाल काडीने एना एक सर्का चार भाग करी शुं। हमना आ रिंगनने आमने आम राखी शुं। बाजी मा नाक्ता पहला सुडारी शुं। और दो कोप जितला फ्रेस वटाना त्रोन नंग साधारन टिखा लिला मढचा एक इच आदो नो टुकडो अने आमा सुकू लसन नाकवाने बदले एक कोप जितलू कापेलू लिलू लसन लिदू छे लिला मसालाने पालक नी साथे वातीने एनी पेश्ट बनावी सुं। हवे एक ग्राइंडिंग जाल लिदू छे एमा लिलू लसन मढचा अने आदू कापीली दू छे एन आखी सुं। टियार बाद जालनो टाकण बंड करीने एने ग्राइन करी सुं। हवे एज मिक्सर जार मा ब्लांच करेली पालक पाणी माठे निटारीने उमेरी सुं। हवे आबड़ी सामगरीने वातीने एनी पेश्ट बनावी लाई सुं। ग्रीन पेश्ट रेडी छे तो हमना एने साइड मा राखी सुं। अने आगरना स्टेप माठे एक मिडियम साइज नू प्रेसर कू कर लाईने श्टव उपर गरम करवा माटे मुखी सुं। गेस फ्लेम लो टू मिडियम निवचे राखी ने एमा त्रॉन टेबल स्पुन जेतलू टेल नाखी सुं। टेल गरम ठाई एतले एमा एक टीस्पुन जीरू नाखी सुुं। एने थोडी सेकन्द माते शांटड़ी नीवचे नशीम घीना छॉप करेला लीला कानदा उमेरी लिलाकांदा ने टेल साथे मिक्सक करीallas हवे गेस फ्लेम लो टरफ राखीसुं। लिला कांडाने लो फ्लेम पर सांटड़ी सुं, जेठी करी ने एनो कलर न बदलाई, हवे एमा बे टेबल स्पुन्चेतलू अमूल बटर नाखी ने मिक्स करी सुं, लिला कांडाने बे टी त्रोण मिनीट मांटे सांटड़ी लिद्याबाड, हवे एमा जीनो चौप करेलू कैपसिकम नाखी ने मिक्स करी सुं, एने पन एक टी बे मिनीट मांटे सांटड़ी लिद्याबाड, हवे एमा जीना चौप करेला लिला टामेटा नाखी ने मिक्स करी બટાકાને આ પ્રમાણે મેડ્યમ ટુકડા માં કાપી લીદો છે એમ આહું મેરીસુ અને રીંગણને પણ સુધારી લ આવી ગયો છે તમે જોઈ સકો છો અને એમાં નાખેલા લીલા મસાલાની સ્મેલ તો એવી છે કે જાણે તરટજ આ ભા છુટુ પડવા લાગીં હવે આ ટાઇમ પર એમાં એક ટેબલ સ્પુન બાઉં ભાજી મસાલો નાખીને સારે રીતે મક્સ કરીસું સાથે એમાં એક ટેબલ સ્પુન જેટ્લુ અમૂલ બટળ નાખીને મક્સ કરીસું બાજી માં સુકા અને ડાકી ને એમાં બે વીસલ આવે એટલે ગેસ્ફલેમ ઓફ કરીડેશું બાજી પ્રેસર કુકઠાય છે ત્યાં સુ કાપી લીદા અને મસાલે દાર બટર પણ રેડી છે હવે આ પાંને સેકવા માટે એની ઉપર રેડી કરેલું બટળ હવે આ સેકે લા પાંને હમણા કેસરોલ માં મકી સું એટલે એ ગરમજ રહે અને આજ પ્રમાણે બાકી ના પાં પ કરી લઈએ ટ્યાર બાટ એમાં પ્રિસર કુકરમાની બાકી ની બાજી અને પાકોપ જેટલી જીની કાપેલી કોઠમે નાખી ને સારે રીતે મક્સ કરીસું ગ્રી બાજી રેડી છે અને એની સાથે ખાવા માટે પાં પણ સેકી લિધા ખાડી હોઈ એનો સ્વાત ટેઓ ક્યારે નઈ બૂલે કારણ કે એનો ટેષ્ટ એવો લા જવાબ કે તમે એકવાર આ ગ્રી પાજી બનાવ સો તો ગર્માં બધાજ વખાણ કરી ને ખાસે અને એને આ રીટે પ્રેસર કુકરમાં બનાવામાં આવે તો સરળ ટાઠી ઓછી મહેનતે ઓછા ટાઇમાં બનાવી સકાય તો સૂરટની ફેમસ આ ગ્રીન ભાજી તમે ક્યાર ફરી મળી સું એક નવી રેસીપી સાથે ત્યાં સુડી ઇટ હેલ્ડી ન્સે હેલ્ડી